जीवात्मा प्रकृति से युक्त है। युक्त माने जुड़ा हुआ। हम्म योग में। जो चीज किसी से योग में हो उसे कहते हैं युक्त। जीवात्मा त्रिगुणी प्रकृति से योग में है तो जीवात्मा गुणों से युक्त है। जीवात्मा प्रकृति से योग में है, इसका क्या अर्थ है? भाई बात समझते चलिएगा, जहाँ समझ में नहीं आ रही हो पूछिएगा। एक एक करके श्लोक आगे बढ़ते रहें और जीवन में नहीं उतरे तो कोई लाभ नहीं। जीवात्मा प्रकृति से योग में है, इस बात का अर्थ क्या? हम्म। जीवात्मा अगर अहम है तो अहम क्या है? प्रकृति का ही एक तत्व। और इस बात की विवेचना सबसे सुंदर कहाँ की गई है? श्रीमद् भगवद गीता में। ठीक है, जहाँ पर प्रकृति की त्रिगुणात्मक सत्ता के बारे में श्री कृष्ण ने विस्तार में बताया है। तो कहते हैं वहाँ पर कि अहम भी क्या है? प्रकृति का ही एक तत्व। प्रकृति माँ है, प्रकृति माँ है। उस माँ के घर में बहुत सारे तत्व हैं, जिसमें एक तत्व उस माँ का एक बच्चा, बेटा, अहम, वो भी है। हम्म समझाने का एक तरीका है, ऐसा है नहीं, समझाने के लिए बोल रहा हूँ। पूरा जो ब्रह्मांड है उसको क्या मानो? एक घर। किसका घर है वो? उसमें बहुत सारे क्या हैं? तत्व हैं। ठीक है, बहुत सारे तत्व। उन तत्वों में जो चैतन्य तत्व है उसका क्या नाम है? अहम। तो पूरा ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड प्रकृति का घर है, उसमें एक चैतन्य तत्व रहता है, उसका क्या नाम है? अहम। माँ ने इस बेटे को पैदा करा है, माँ की उम्मीद है कि ये बेटा घर से बाहर निकलेगा, हम्म, और कुछ ऊँची उपलब्धि हासिल करेगा, जैसा कि माओ का अक्सर ख्याल रहता है, इच्छा रहती है। हम्म, अच्छी माँ होगी तो अच्छी काम नहीं करेगी अपने बेटे के लिए। तो प्रकृति अच्छी माँ है। प्रकृति ने अपने बच्चे अहम के लिए क्या कामना करी है कि ये घर से बाहर निकलेगा। उसे अब पैदा घर में करा, पाला पोसा घर में, बड़ा घर में करा, पर कौन सी माँ होती है जो चाहती है कि जिस घर में बच्चे को पाला पोसा वो जीवन भर उसी घर में ही बड़ा रह जाए, पड़ा रह जाए? कोई माँ ऐसा चाहती है?
कोई माँ ये चाहती है क्या कि जिस घर में वो पैदा हुआ, हम्म, फिर बड़ा हुआ, जवान हो गया, वो उम्र भर उसी घर में पड़ा रह जाए? माँ ऐसा चाहती है? ऐसा अगर माँ चाहती हो तो बड़ी गड़बड़ माँ है। काबिल होगी माँ तो क्या चाहेगी कि भाई अब तू बड़ा हो गया है, तू बाहर निकल और जो चीज़ पाने लायक है उसको पा, ऊंची उपलब्धि हासिल कर। तो प्रकृति भी हमसे यही चाहती है कि अब तू इस घर से, माने कहाँ से, प्रकृति से बाहर निकल और कुछ ऊंचा हासिल कर। लेकिन प्रकृति के घर में बड़ी मस्त मस्त बढ़िया बढ़िया चीजें हैं, आलीशान घर है, और बबुआ उसी घर में रहा है बचपन से, और बबुए को लग गई है आदत। हम्म, अंग्रेजी में बोलते हैं ना, born with a silver spoon. बबुए को घर की ही चीजों की आदत लग गई है। अब घर की चीजों से उसको क्यों पाला पोसा गया था? घर में बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं जिससे उसका शरीर बना है, मस्तिष्क बना है, उसको ज्ञान दिया गया है। वो सब क्यों दिया गया था? ताकि वो एक दिन घर से बाहर निकल सके। पर बबुए को घर में ही अब मजा आने लग गया। बबुआ क्या है? अहम। अहम माने मैं, मैं माने तुम, हम सब। समझ आ रही बात? बबुए को घर में ही मजा आने लग गया। वो बोल रहे मम्मी बाहर ना जाएंगे, यही ठीक है। वो हम सबकी हालत है। हम सबको घर में ही, प्रकृति के घर में ही मजा आने लग गया है। क्यों? क्योंकि घर में तीन बहुत मस्त मस्त चीजें हैं। उन तीन चीजों का क्या नाम है? सत रज तम। आहा हा, सुबह सुबह सत, दोपहर में रज, अब रात में बिस्तरे पे तम, सब खत्म। काहे को बाहर जाना है? हम्म, सुबह सूरज उठता है तो बढ़िया बढ़िया ज्ञान मिल जाता है, सात्विक ज्ञान। बबुआ को मजा आ गया घर में ही। हम्म, उनकी होम एजुकेशन चल रही है, घर पे ही शिक्षा, तो बढ़िया लगा, अच्छा है, एकदम ज्ञान मिल गया घर पे ही। प्रकृति के अंदर ही तो है सतोगुण, मिल गया ज्ञान। फिर अब दोपहर का समय आया, दस बज गए, बारह बज गए, दो बज गए, बाहर निकल कर कुछ हासिल करना है, वो सब भी घर के अंदर ही हो गया। बहुत विशाल घर है, तो जितनी राजसिक अभिलाषाएं थी वो भी घर में ही पूरी हुई जा रही हैं। हम्म, और फिर रात में जो बेहोश पसर के सोने का सुख है, बिस्तर पर तमोगुण, वो भी घर में ही मिल गया। तो बबुआ बोलते हैं हम तो बाहर नहीं जाएंगे। अब प्रकृति देवी परेशान है, बोल रही है क्या पूत जन दिया मैंने, मुक्ति कहाँ है? अब प्रकृति का जो राज है वो ये है कि उसने इस पूत को पैदा ही करा था कि ये बाहर जाकर के मुक्ति पाए और समूची प्रकृति मुक्ति पा जाए अपने इस पूत के माध्यम से। पर ये पूत का पूत निकल गया। मुक्ति पाने की जगह इसने क्या किया? ये घर में ही बैठ गया। हम सब वो कपूत हैं जो प्रकृति के घर में ही बैठ गए हैं और तीनों गुणों का उपभोग करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, घर से बाहर निकल ही नहीं रहे अपनी नियति पाने के लिए, अपनी मुक्ति पाने के लिए। वो काम ही नहीं, घर में ही बैठे। प्रकृति हमें देख रही है और छाती पीट रही है कि हाय हाय ये क्या गलती हो गई मुझसे। कैसी लगी कहानी? अब समझ में आ रहा है कि प्रकृति इतनी सारी चैतन्य सत्ताएँ क्यों पैदा करती है कि कोई तो पूत ऐसा निकले जो सपूत हो, जो बाहर जाए और कुछ हासिल करके लाए। और कुछ जो बाहर हासिल करना है वो एक ही चीज है, बाहर निकलने को ही मुक्ति बोलते हैं। समझ में आ रही बात? तो प्रकृति माँ जरूर है, लेकिन उसकी ये इच्छा कतई नहीं है कि तुम माँ के आंचल में ही दुबके रहो जीवन भर। लेकिन प्रकृति के ही तत्वों से गलत संबंध बना करके तुम प्रकृति को माया बना देते हो। सुना है ना कई बार, मैंने ही बोला है कि प्रकृति ही माया है। प्रकृति वास्तव में माया नहीं है, प्रकृति को माया हमने बना दिया। जब तुम प्रकृति से एक गलत संबंध बना लेते हो तो प्रकृति तुम्हारे लिए माया हो गई। ये जो तीन गुण हैं, ये तीन गुण इसलिए हैं ताकि तुम एक एक करके तीनों को लांघ जाओ। इसलिए नहीं है कि इन्हीं को भोगते रहो भोगते रहो। इनका इस्तेमाल सीढ़ियों के सोपानों की तरह करना है। एक कदम रखा, फिर ऊंचा कदम, फिर ऊंचा कदम, और फिर आकाश में उड़ान, सब सीढ़ियों से परे।
समझ में आ रही बात? जो आकाश में उड़ गए तुम तो आत्मा हो गए। जब तक प्रकृति के आंचल में ही लौट रहे हो, जीवात्मा हो तुम। अंतर समझ में आ रहा है? जब तक त्रिगुणी भोग का लोभ है तुम्हें, जीवात्मा हो तुम। जब इन्हीं तीनों गुणों का उपयोग करके इनका अतिक्रमण कर गए, आत्मा हो गए तुम। और याद रखना, और कुछ नहीं है तुम्हारे पास। इससे बाहर जाने के लिए भी इसी का इस्तेमाल करना है। प्रकृति से बाहर जाने के लिए भी तुम्हें प्रकृति का ही इस्तेमाल करना है। और माँ ने बड़ी कोशिश करी है, पूरी तैयारी करी है कि ऐसा कर पाओ। तुम्हें क्यों ये शरीर दिया है, क्यों बुद्धि मस्तिष्क दिया है, प्रकृति में ही सारा ज्ञान निहित है, तुम्हें क्यों इतना ज्ञान मिला है, वो सब इसीलिए मिला है। ये समझ लो माँ ने तुम्हारी तैयारी कराई है कि मेरे पास जो कुछ था मैंने तुझे दे दिया, सतरज तम सब तुझको मैंने दे दिया लड़के, अब मैंने तुझे जो कुछ दिया है, च्यवनप्राश, हॉर्लिक्स, बोनवीटा सब दे दिया। इसका इस्तेमाल करके क्या कर, ताकत दिखा और उड़ जा। और जो लड़का निकला छौना, उसको जब कहा था उड़ जा तो क्या बोलता है, मम्मी घर अच्छा है। घर तो अच्छा है ही, माँ ने बड़े लाड़ प्यार से पाला है, घर में सब सुख सुविधाएँ रखी हैं, तो घर तो अच्छा लगता ही है। उस घर में तुम्हारा एक खास कमरा भी है, जानते हो? बहुत बड़ा घर है, विशाल घर है, पर उस विशाल घर में तुम्हें प्रकृति माँ ने एक खास कमरा दिया है। उस कमरे का क्या नाम है? शरीर। ये शरीर तुम्हारा वो खास कमरा है जो तुम्हें प्रकृति माँ ने दिया है। ये तुम्हें खास कमरा क्यों दिया गया है? ताकि इस खास कमरे में तुम्हारी चेतना का पूरा विकास हो सके। ये कमरा इस तरीके से बनाया गया है कि इसमें तुम्हारी चेतना पूरी तरह विकसित हो सके, ऊंचाई पा सके, और फिर तुम इस कमरे का ही इस्तेमाल करके इस कमरे से आगे निकल जाओ। लेकिन ये कमरा इतना बढ़िया है कि इससे बाहर आने का मन ही नहीं करता। कौन बाहर आए?
हम्म? हम्म? जैसे जाड़े में रजाई से बाहर आने का मन न करे, कौन बाहर आए? रजाई तुम्हें इसीलिए दी गई थी कि तुम रजाई को ही कब्र बना लो, उसी में जीवन भर सोते रहो, उस जगह पे तुम सोते ही रह जाओ, वो जगह फिर बिस्तर नहीं कब्र कहलाती है कि नहीं? रजाई किस लिए दी गई थी? कि सो लो, ताज़े हो जाओ और फिर दूनी ताकत के साथ उठो और कुछ करके दिखाओ। पर नहीं, हम ऐसे ही करते हैं। समझ में आ रही बात? स्पष्ट हो रहा है खेल? तो कैसा है आपका कमरा? इसे शरीर नहीं बोला करो, ऐसे बोला करो। रूम नंबर 1402, समझे जितेश? इसीलिए जब सत्र हो रहा हो तो वहाँ नहीं बैठे रहते। त्रिगुणी माया का बहुत प्रभाव है। 1402 से बाहर ही नहीं निकलना। हम्म? जो 1402 से बाहर नहीं निकल सकता, यही है ना नंबर। वो शरीर से बाहर निकल के क्या करेगा? तुम तो बाहर वाले कमरे को भी नहीं छोड़ पा रहे, अंदर वाले कमरे को कैसे छोड़ोगे फिर? दिक्कत हो जाएगी ना। अब समझ में आ रहा है क्यों फकीर बोलते हैं सराय है सराय है। समझ में आ रही बात? हम्म? चिपक मत जाओ। ये जगह तुमको दी गई है काम करने के लिए, सोने के लिए नहीं दी गई है। बिस्तर को चिता नहीं बना लेना है, रजाई के नीचे कब्र नहीं खोद लेनी है। और रजाई और बिस्तर ये सब बाहरी शरीर हैं। ये क्या है? ये अंदर वाला शरीर है। पर इससे भी लगभग वैसा ही रिश्ता रखो जैसा रजाई से, बिस्तर से और कमरे से रखा जाता है। जब तक उनकी ज़रूरत है इस्तेमाल करते हैं और फिर उनसे आगे निकलते हैं ना, हमें पता होता है कि ये संसाधन मात्र हैं, इनसे चिपकना नहीं है, इनका सही इस्तेमाल करना है। और सदा याद रखना है कि एक दिन आएगा चेकआउट का, वो दिन भूलना नहीं है। क्या? चेकआउट।
और जितने दिन तुम हो उतने दिन वहाँ रहने की कीमत दे रहे हो कि नहीं दे रहे? जैसे किसी भी कमरे में रहने की कीमत देते हो, भले ही वो कमरा तुम्हारा अपना ही क्यों ना हो, तो भी कीमत तो दी है ना उसे बनवाने की। किराए पे हो तो भी दे रहे हो, अपना है तो भी दे रहे हो कीमत, दे रहे हो नहीं दे रहे हो? जैसे किसी भी कमरे में रहने की लगातार कीमत देते हो, वैसे ही इस कमरे में रहने की भी लगातार कीमत दे रहे हो। मूर्ख हो ना अगर रोज कीमत दे रहे हो, लेकिन इससे कुछ उगाह नहीं रहे। बोलो, तुम कहो कहीं कि साहब हम आए हैं बिजनेस विजिट पे, ठीक है, तुम यहाँ बैठे हो दिल्ली, यहाँ से बेंगलोर चले जाओ, और क्या बोलो, ये क्या है हमारी बिजनेस विजिट, हम व्यापार के नाते यात्रा कर। और वहाँ तुम जाओ किसी होटल में चेक इन कर लो, और वहाँ तुम भाड़ा दे रहे हो रोज़ का मान लो छः हज़ार रुपया, ठीक है, और बीस दिन वहाँ रहे आए होटल में, और गए थे फ्लाइट से, फिर छः हज़ार के होटल में, फिर खाना खा रहे हैं तो उसका भी उस हिसाब से, तो मिला जुला करके खर्चा कराए दो तीन लाख, खर्चा तो कर ही आए। और बीस दिन में पाया क्या? ठन ठन गोपाल। तो क्या कहलाओगे? क्या कहलाओगे? क्या कहलाओगे? म क्या? क्या बोला? मुमताज? मूर्ख, मूर्ख कहलाओगे। सजा जानते हो फिर कैसे मिलती है? दोबारा भेजे जाते हो और इस बार दो हज़ार के होटल में ठहराए जाते हो। इसको वेदांत कहता है कि अब जब पुनर्जन्म होता है तो निचली योनि में होता है। यात्रा पे दोबारा भेजे जाओगे और घटिया होटल में ठहराए जाओगे। मनुष्य योनि नहीं मिलेगी, कोई और योनि मिलेगी, क्योंकि मनुष्य योनि का तुमने सदुपयोग नहीं किया, तुमने बर्बाद कर दिया। महँगी योनि थी भाई, तुमने बर्बाद कर दी, तो अब कुत्ते बनोगे। भौं भौं भौं। काहे? प्रकृति कहती है कि कुछ करके तो वैसे भी नहीं दिखाएगा, कम से कम भाड़ा ही कम लगे। पिछली बार गया था ढाई लाख रुपए फूके, करके कुछ भी नहीं आया। तो इस बार इस पे ढाई लाख का इन्वेस्टमेंट, निवेश करना ही नहीं है। तो इसी बात को भारत में इस तरह से फिर कहा जाता है कि जो लोग ये जन्म बर्बाद कर देते हैं उनको अगला जन्म निचली योनि का मिलता है। लेकिन वो बात वैसी नहीं है कि अभी तुम मरोगे और तुम ही जाकर के कुकुर बन जाओगे और उस कुत्ते की शक्ल थोड़ी थोड़ी तुम्हारे जैसी होगी, और फिर कोई आएगा कुत्ते को देखेगा कहेगा ये तो वही है मेरा दोस्त, और इसने उधार अभी ले रखे थे दस हज़ार रुपये और कुत्ते से निकलवा रहा है पैसे। वैसा नहीं होगा। बात प्रतीकात्मक है, समझो।
हम्म? तो भूलो नहीं कि इसमें होने का रोज किराया भाड़ा दे रहे हो। जितना दे रहे हो उससे ज़्यादा हासिल करना है, वसूल करना है। कैसे करनी है वसूली? वसूली ऐसे करनी है कि समय को नापना है। समझे? मंजिल दूर है, यात्रा चल रही है और समय बीत रहा है। समय ही सबसे बड़ी कीमत है जो तुम रोज़ अदा कर रहे हो। रोज़ क्या फिसल रहा है तुम्हारे हाथों से, क्या जा रहा है, क्या भुगतान? समय। बाकी सब हो सकता है तुम रोज़ बचा भी लो, एक चीज़ है तुम नहीं बचा सकते, समय। हो जाओ बहुत बड़े अमीर, घड़ी की टिक टिक रोक लोगे, उम्र का बढ़ना रोक लोगे, वही एक चीज़ तुम नहीं बचा सकते। तो उसी का इस्तेमाल करके तुम्हें नापना है कि जीवन का सदुपयोग किया कि नहीं किया, जो इसमें हमारा खर्चा हो रहा है वो वसूला कि नहीं वसूला। रोज़ अपने आप से पूछो, आज मुक्ति की तरफ कितना बढ़ा, या आज चेतना ने कितनी ऊंचाई पाई, आज बेड़ियां कितनी शिथिल हुई, आज मैं और ऊंचा बेहतर इंसान हुआ कि नहीं हुआ, आज डर कुछ कम हुआ कि नहीं हुआ। इसी आधार पर नापना है कि ये जो पूरा दिन गुजरा इसकी वसूली हुई कि नहीं हुई। वसूली नहीं हुई तो फिर वही है हम्म कि रहने के लगाए दिन के दस हजार रुपये और कमाया कुछ नहीं। हर दिन जो बीत रहा है उस पर प्रकृति का मीटर डाउन है। तुम कुछ हासिल करो या ना करो, मीटर चल रहा है। डरावनी बात है ना। जिस दिन तुम पैदा होते हो उस दिन क्या होता है? ये क्या है, क्या हुआ? ये मीटर तो डाउन हो गया। अब तुम कुछ हासिल करते हो कि नहीं करते हो तुम जानो। भाड़ा लगना शुरू। गड़बड़ बात यह है कि प्रकृति तो गिन रही है, हम गिन नहीं रहे। कैसे गिन रही है प्रकृति? वो रहा पीछे देखो, संख्याएं दिख रही हैं पीछे, वहां दीवार पे लिखी हुई, देखो दीवार पे कुछ संख्याएं लिखी हुई हैं, देखो कहाँ लिखी हैं। वो प्रकृति का मीटर है। प्रकृति तो गिन रही है लगातार कि मैंने इतना ही दिया है, और जितना उसने दिया है जिस दिन पूरा हो जाएगा उस दिन तुमको वापस बुला लिया जाएगा। भाई समय से ज़्यादा कोई जी सकता है? तो प्रकृति का मीटर डाउन है। उस मीटर का क्या नाम है? घड़ी। वो तो चल रही है अपने हिसाब से, तुम्हारे पास कोई मीटर नहीं है।
तुम गिनती ही नहीं करते कि आज कितना कमाया, कितना गंवाया। प्रकृति एक सेकंड नहीं चूक रही। कभी ऐसा हुआ है कि एक सेकंड चूक गई हो प्रकृति? हम्म? कि घड़ी भूल गई हो और धोखे से तुमको दो मिनट ज़्यादा दे दिए हो? कभी ऐसा हुआ है? हुआ? नहीं हुआ। उसका मीटर तो चल रहा है। वहाँ पे एक एक चीज़ लिखी जा रही है, नापी जा रही है, तोली जा रही है। और हम कोई नाप तोल कर नहीं रहे। हम बिल्कुल नहीं नाप रहे कि आज का दिन कितना सार्थक बीता मेरा, पिछला घंटा कितना सार्थक बीता मेरा। हम बिल्कुल नहीं नाप रहे। घड़ी सब कुछ नाप रही है। तो अब बताओ, जब घड़ी और हम में प्रतिद्वंदिता होगी तो कौन जीतेगा? तुम्हें एक ऐसी चेतना चाहिए अपने भीतर जो घड़ी को मात दे दे। वैसी चेतना हम में है नहीं। उसी को फिर कहते हैं कालातीत चेतना। काल को हरा दे ऐसी चेतना, काल पर भारी पड़े ऐसी चेतना। वो कालातीत चेतना हम में है नहीं। तुम्हारी चेतना में ये जान होनी चाहिए कि वो घड़ी से जीत सके। सिकंदर दुनिया में सिर्फ़ एक ही है, असली कौन? जो घड़ी को हरा दे। वरना बहुत बड़े बड़े बादशाह हो गए, सबसे जीत लेते हैं, किससे हार जाते हैं? घड़ी से। घड़ी से जीत के दिखाओ तो बात है। समझ में आ रही बात? हम्म? वो टिक टिक लगातार याद रहे। श्वास नगाड़ा कूच का बाजत है दिन रैन। कलाई पे नहीं भी बंधी है तो भी धड़कन में बज रही है, सांस बनकर। क्या कहा है साहब ने? श्वास नगाड़ा कूच का, कूच माने विदाई, गए। और टिक टिक नहीं, नगाड़ा है भाई, नगाड़ा बज रहा है। कलाई वाली घड़ी तो बहुत महीन टिक टिक करती है। सांस नगाड़े की तरह बजनी चाहिए भीतर, और दिन रात बज रहा है नगाड़ा, बाजत है दिन रैन। सांस को याद रखो, सांस तुमको लगातार बता रही है कि तुम्हारा मीटर चल रहा है, मीटर चल रहा है, मीटर चल रहा है। कुछ और खो दिया मैंने, कुछ और खो दिया मैंने, बिल बढ़ता ही जा रहा है, भुगतान करना है, बिल बढ़ता ही जा रहा है, कमाया क्या, भुगतान कैसे करूँगा?
ललेश्वरी देवी के वाक हैं, वक्तव्य, उसमें वो कहती हैं, बहुत सुंदर, कहती हैं साँझ ढल रही है, पार जाना है, नाव तो दिख रही है, पर दिन भर मैंने दो कौड़ी भी नहीं कमाई, नाविक को दूं क्या, पार कैसे जाऊं? ये हमारी हालत है। जो दिन बीत गया आज का, उसमें तुमने क्या कमाई करी, कैसे पार जाओगे बताओ? सूरज तो ढल जाएगा। और सूरज के ढलने पर मुझे फिर पिंक फ्लॉयड भी याद आ जाते हैं। बोलते हैं, no one told you when to run, you miss the starting gun. फिर कहता है कि सूरज तो ढल रहा है, वो पीछे से वापस आ जाएगा, लेकिन जितनी बार सूरज तुम्हारे सामने से ढलकर पीछे से वापस आता है, उतनी बार तुम थोड़े और बूढ़े हो चुके होते हो। अब वो उसकी बिल्कुल लिरिक्स क्या है कोई बता देगा तो। टाइम का है। पिंक फ्लॉयड ने कोई बहुत आध्यात्मिक अंदाज में नहीं कही है बात, बस इस मौके पर याद आ गई। समझ में आ रही है बात? क्या पार जाना है और जेब में कौड़ी नहीं है, पार कैसे जाऊँ? दिन किस लिए मिला था? कि दिन भर वो कमाई कर लो जो कमाई साँझ को नाविक को दोगे ताकि वो तुमको पार लगा सके। पर पूरे दिन मैंने कमाई करी ही नहीं, अब नाव भी है, नाविक भी है, मैं पार कैसे जाऊँ? ललेश्वरी कह रही है। No one told you when to run, you missed the starting gun. So you run and you run to catch up with the sun, but it's sinking, racing around to come up behind you again. The sun is the same in a relative way, but you are older, shorter of breath, and one day closer to death. Every year is getting shorter, never seem to find the time. Plans that either come to naught or half a page of scribbled lines. सुन लीजिएगा, मजा आएगा।
No one told you when to run. You missed the starting gun. कोई आता ही नहीं बताने। झूठ बोल रहे हो, कोई आता नहीं बताने। ये हर बार जो टिक टिक हो रही है और क्या बता रही है? ये स्टार्टिंग गन ही है। और स्टार्टिंग गन तो एक बार बजती है, ये तो हर सेकंड में बजती है। और यही बोल रही है दौड़ दौड़। हम क्या कर रहे हैं? मम्मी का घर है, काय को दौड़े, हम सोएँगे। तो सो।